नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। और आज हम उस चीज़ की बात कर रहे हैं जिसका आप सबको इंतज़ार था। हम बात करेंगे Bitcoin और बाकी cryptocurrencies के बारे में। सो, देखिए, सबसे पहली चीज़ जब इस टॉपिक पर बात करें, आज के ज़माने में बोलना ज़रूरी है कि ये एक स्पॉन्सर्ड video नहीं है। कोई ऐसा एक्सचेंज मेरे पास नहीं आया है जो मुझे पैसे दे रहा है और कह रहा है कि मेरे क्रिप्टो एक्सचेंज को प्रमोट कीजिए, लोगों से अलग-अलग कॉइन्स खरीदवाइए। ऐसा हम कुछ नहीं कर रहे इस video में। मैं आपको सिंपली मेरा ओपिनियन बता रहा हूँ, मेरा एक पर्सपेक्टिव बता रहा हूँ, क्रिप्टो इंडस्ट्री में मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है आपसे वो शेयर कर रहा हूँ। सो, क्या आपको cryptocurrencies में Invest करना चाहिए? देखिए, शॉर्ट आंसर यस है। बढ़िया। यस क्यों है? क्योंकि आपको सारे एसेट क्लासेस को लाइफ में एक्सप्लोर करने हैं। वो गोल्ड हो सकता है, इक्विटी हो सकता है, एफडीज़ या फिक्स्ड इंस्ट्रूमेंट में भी हो सकता है, पीपीएफ हो सकता है। हर चीज़ हमें एक्सप्लोर करनी है लाइफ में, कोई भी चीज़ को मना नहीं करना है, अपनी आंखें बंद नहीं करनी है किसी भी चीज़ों के थ्रू। इस video में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मैंने crypto में किस तरह Invest किया है, कौन से crypto खरीदे हैं, वो भी आपको आगे चलकर बताऊंगा। बट एक बहुत बड़ी चीज़ है, ये ऑब्वियस आंसर जो मैंने आपको यस बताया है उसके साथ दो बहुत बड़े बट लिखे हैं मैंने, राइट। कई बार मैं लोगों को बोलता हूँ कि आप यूलिप प्लान्स मत लीजिए, या बैंक्स आके आपको कोई भी फिक्स रिटर्न इन्वेस्टमेंट स्कीम बेचती है वो मत खरीदिए, क्योंकि उसमें रिटर्न्स बहुत कम मिलते हैं। लेकिन आंख बंद करके crypto खरीदने से तो अच्छा है कि आप ये यूलिप्स और बैंक के दिए हुए सड़े प्लान्स ले लें। ऑनेस्टली बात यही है कि अगर आप आंख बंद करके crypto खरीद लेंगे तो भैया बहुत नुकसान होने वाला है आपका। तो आपको समझना है कि ये एसेट क्लास क्या है और इसे कैसे अप्रोच करना है, तो उस बारे में हम आज बात कर रहे हैं। मेरा एक्सपीरियंस देखिए, मैं Bitcoin के बारे में जानता हूँ 2012 से, एंड मार्केट को मैंने थोड़ा बहुत क्लोजली ऑब्जर्व किया है 2017 से, जब प्राइस जो है 1000 से लेकर 20,000 गया था बहुत ही तेज़ी से, ये डॉलर में प्राइसिंग है, और फिर गिर के वापस 3 से 4,000 डॉलर आ गया था। तो तभी से मार्केट जो है मैंने 1000 डॉलर से आज कुछ 60,000 का भाव चल रहा है। मैंने मार्केट को अच्छे से ऑब्जर्व किया है, लेकिन मैं ये Bitcoin की बात कर रहा हूँ। इसके अलावा अभी क्या हुआ है कि हज़ारों ऐसे कॉइन आ गए हैं, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। जी हाँ, आपको मैं डिस्क्लेमर बता देता हूँ कि मैं इन्वेस्टेड हूँ इस एसेट क्लास में, जी बिल्कुल, बट मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है इस एसेट क्लास की ज़्यादातर इन्वेस्टर्स से बहुत ज़्यादा डीप है। मैं काफ़ी अच्छे से समझता हूँ इस टेक्नोलॉजी को भी, एसेट को भी। और मैंने कम से कम 500 घंटे का रिसर्च किया है, स्टडी किया है, अलग अलग देशों में जाकर मैं Bitcoin इन्वेस्टर्स के साथ मिला हूँ, सेशंस अटेंड किए हैं, प्राइवेटली बात की है, तब जाकर मेरा कुछ कन्विक्शन बना है और मैं जो है लॉन्ग टर्म के लिए सोचता हूँ कि Bitcoin एक अच्छा इन्वेस्टमेंट है। लेकिन अगर आप मेरे कुछ सवालों का अगर जवाब नहीं दे सकते तो शायद आपको ये इन्वेस्टमेंट से दूर रहना चाहिए। वो सवाल मैं आपसे पूछूंगा। पहला तो समझ लो कि जब आप इन्वेस्ट कर रहे हो इस एसेट क्लास में तो लैंडस्केप समझो। Cryptocurrencies जो इसे नाम दिया गया है, मैं मानता हूँ ज़्यादातर गलत है, ये करेंसीज नहीं है। इन्हें आप क्रिप्टो एसेट्स कह सकते हैं, डिजिटल लेजर टेक्नोलॉजी इंस्ट्रूमेंट्स कह सकते हैं, लेकिन ये करेंसी का काम नहीं करती है। इन्हें आप डिजिटल गोल्ड मान लो एक बार कि सोना जो है करेंसी नहीं है, इन्वेस्टमेंट है, एसेट है, लेकिन करेंसी नहीं है। तो करेंसीज नाम क्यों आया था? देखिए, सतोशी नाकामोटो जो है वो एक अनोनिमस पर्सन है जिन्होंने Bitcoin जो है उसे इन्वेंट किया था 2009 में। और Bitcoin को जब इन्वेंट किया था उन्होंने एक टेक्नोलॉजी बनाई थी, ब्लॉकचेन। इस टेक्नोलॉजी के ऊपर जो है उन्होंने ये टेक्नोलॉजी इन्वेंट करके Bitcoin को पॉसिबल बनाया था। और उस पेपर में जो उन्होंने पब्लिश किया था, ये जो इन्वेंशन उन्होंने किया था, उसका एक वाइट पेपर उन्होंने लिखा था, उसमें उन्होंने Cryptocurrencies टर्म यूज़ किया था। लेकिन it is not a currency, it's a crypto asset, it is a different asset class. वो cryptocurrency का काम नहीं करता, वो क्रिप्टो जो है टेक्नोलॉजी है, लेकिन करेंसी जो है वो एक टेक्निकल टर्म है, तो ये करेंसी नहीं है, इसे हम लेन देन के लिए यूज़ नहीं करते हैं आज। सो क्या आप इन सवालों का मेरा जवाब दे सकते हो? क्या आप Bitcoin अपने पास रख सकते हो जैसे कि आप सोना रख सकते हो? जब मैं Bitcoin कह रहा हूँ, ऑफकोर्स आप किसी भी क्रिप्टो का नाम यहाँ डाल दो, लेकिन चलो Bitcoin की ही बात करते हैं। अगर स्पेसिफिकली कहे तो क्या आप Bitcoin को गोल्ड की तरह अपने पास रख सकते हो, या जो एक्सचेंजेस में आप खरीदते हो उसी में आपको रखना चाहिए, या उसी में आप रख सकते हो? तो क्या आपको इसके बारे में पता है कि Bitcoin क्या आप अपने पास रख सकते हो या नहीं रख सकते हो? फिर जो भी सतोशी नाकामोटो है जिन्होंने ये ब्लॉकचेन बनाया है Bitcoin का, वैसे हर क्रिप्टो का अपना एक अलग ब्लॉकचेन होता है, तो जो लोग ये ब्लॉकचेन चलाते हैं क्या वो आपका जो फंड्स है सीज कर सकते हैं, फ्रीज कर सकते हैं आपके अकाउंट को? अगर आपने अपने पास रखा है अपना Bitcoin या किसी एक्सचेंज पर रखा है, तो क्या जो Bitcoin ब्लॉकचेन चलाने वाले लोग हैं वो आपका अकाउंट सीज कर सकते हैं क्या? क्या किसी को अपना खुद का ब्लॉकचेन बनाना है और Bitcoin जैसी कोई करेंसी लॉन्च करनी है, कोई एसेट लॉन्च करना है, तो क्या वो एक घंटे के अंदर कर सकता है या एक दिन में कर सकता है? क्या ये आसान होता है? और क्या आप इसलिए इन्वेस्ट कर रहे हो कि प्राइस जो है शॉर्ट टाइम में ऊपर जाने वाला है?
आपने देखा है कि लोगों ने बहुत पैसे कमाए हैं, न्यूज़ में बहुत ज़्यादा ही फैंसी आजकल एडवर्टीजमेंट्स आ रहे हैं, न्यूज़ वाले इन्वेस्टमेंट के नाम पर जो है पैसे लेकर प्रमोट कर रहे हैं अलग अलग कॉइन्स को, अलग अलग एक्सचेंजेस को प्रमोट किए जा रहे हैं, क्रिप्टो कॉफ़ी और पता नहीं क्या क्या शोज़ बना दिए हैं बड़े फैंसी। तो क्या आपको लग रहा है बहुत पैसे बहुत जल्दी बन जाएंगे, महंगाई बढ़ रही है, पेट्रोल का भाव जो है एक सौ बीस रुपये हो गए हैं, तो मैं क्रिप्टो खरीद लेता हूँ, क्या आप ऐसा सोच रहे हैं? इनके जवाब जो है मैं आपको दूंगा नहीं, आप रिसर्च करना, पता करना। लेकिन इन सवालों के अगर आपको कॉन्क्रीट और श्योर जवाब नहीं पता है तो आपने शायद टेक्नोलॉजी को इतना समझा नहीं है कि आप इस पर इन्वेस्ट करें। सो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि Bitcoin क्या होता है, ये डिसेंट्रलाइजेशन क्या है जिसके नाम पर जो है पूरी इंडस्ट्री चल रही है, उसके बारे में स्टडी कीजिए। अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे तो कुछ वीडियोस मैं भी बना सकता हूँ टेक्निकल्स के ऊपर आपको फंडामेंटल समझाने के लिए कि ये टेक्नोलॉजी क्या है। लेकिन ये चैनल पर हम फाइनेंस और Investing की बात करते हैं, तो लेकिन फिर भी आप टेक्निकल जानना चाहते हो Bitcoin का तो कमेंट्स में रिक्वेस्ट करिएगा, मैं एक video बना दूंगा। फिर कुछ ऐसे सवालों का जवाब दीजिए क्रिप्टो इन्वेस्ट करने के पहले जो एकदम प्योरली इन्वेस्टमेंट क्वेश्चन से, मैंने पिछले भी कुछ वीडियोस में आपको इस बारे में हिंट दिया होगा कि नॉर्मल मार्केट में भी मैं ऐसे सवाल पूछता हूँ। क्या आप मार्केट में रह सकते हो अगर दाम अस्सी परसेंट नीचे चले जाए? अगर आपने एक लाख रुपए डाले क्रिप्टो में और वो बीस हज़ार के हो गए तो भी क्या आप पकड़ के रुक सकते हो मार्केट में दो तीन चार पाँच साल? क्योंकि पास्ट में ऐसा हो चुका है। Bitcoin का प्राइस बीस हज़ार रुपये से लेकर आ चुका है तीन से चार हज़ार पर। उसके पहले Bitcoin का प्राइस जो है कई बार इससे ज़्यादा नब्बे प्रतिशत तक नीचे आ चुका है। जब समझो दस रुपये से दो सौ रुपये के बीच में था या हज़ार रुपये के नीचे था, बहुत सारे ऐसे उतार चढ़ाव हो चुके हैं इस मार्केट में। तो क्या आप उतनी वोलेटिलिटी को हैंडल कर सकते हैं? आपके टोटल इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो जो है उसमें से कितना इक्विटी में है, कितना क्रिप्टो में है? अगर मेरा टोटल इन्वेस्टमेंट सौ रुपये का है तो क्या मेरे पचास रुपये इक्विटी में लगते हैं ज़ीरोधा वगैरह के थ्रू और पचास रुपये क्रिप्टो में लगते हैं, या अस्सी रुपये जो है इक्विटी में लगते हैं और बीस रुपये क्रिप्टो में लगते हैं? तो वो रेशियो क्या है? आपके पास जितना भी पैसा है इन्वेस्टमेंट के लिए उसमें से कितना परसेंटेज आप कहाँ डाल रहे हैं, ये आप डिसाइड कीजिए। क्या आप लोन ले रहे हैं मार्केट से क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने के लिए? क्या आप लोगों से पैसे बोरो कर रहे हैं? मैंने कई मैसेजेस देखे हैं व्हाट्सएप पर जहाँ पर लोग बोलते हैं कि मुझे दो हज़ार रुपये दे दो और मैं उसको पाँच हज़ार बना कर दे दूँगा। तो क्या आप उनमें से हो जो या तो पैसे दे देते हैं ऐसे स्कीम्स में या पैसे लेते हैं ऐसे स्कीम्स में? This won't end well my friends, ऐसा मत करो। आपका मंथली जो इनकम है उसका कितना परसेंटेज जो है आप क्रिप्टो में डाल रहे हो? इसका जवाब मैं दे देता हूँ। अगर आप पचास हज़ार रुपये से ऊपर कमाते हो महीने का तो आप कह सकते हो कि मैं आठ से दस परसेंट क्रिप्टो में डाल रहा हूँ, अगर आप ज़्यादा रिस्क ले रहे हैं तो, वरना आप फाइव परसेंट तक ही रहिए। लेकिन आप पचास हज़ार रुपये के नीचे हो और आपका ये जो आंकड़ा है वो आपके इनकम के दस परसेंट के ऊपर है बाय एनी चांस, तो आप बहुत ज़्यादा रिस्क ले रहे हो। शायद अननेसेसरी रिस्क है दोस्तों, क्यों खेल रहे हो? पता है कि मार्केट क्रैश होगा किसी ना किसी दिन। कई सारे जो हज़ारों कॉइन्स है उसमें से कई सारे कॉइन्स बचेंगे भी नहीं अगले दो साल में, सब गायब हो जाएंगे। बहुत ज़्यादा जो है एक फ्रेंजी आ गई है मार्केट में, बुल मार्केट कहकर बस लोग अपना कॉइन लॉन्च किए जा रहे हैं। भाई इनमें से ज़्यादातर प्रोजेक्ट नहीं चलने वाले हैं। ये प्रोजेक्ट्स जो है उनमें कोई मेरिट ही नहीं है, बस आपका पैसा लेने के लिए बने हैं। Bitcoin एक एसेट है, एक एस्टैब्लिश्ड एसेट है जो बारह साल से है, टिका हुआ है। लेकिन इसके अलावा जितने भी कॉइन्स आए हैं सब नए हैं, बहुत ज़्यादा न्यू हैं। Bitcoin के सक्सेस के ऊपर राइड कर रहे हैं, कब तक राइड करेंगे पता नहीं। सो थोड़ा सा केयरफुल रहिए आप, जो है मार्केट में अपनी होल्डिंग कैपेसिटी बनाकर रखिए, बहुत ज़्यादा अनाप शनाप पैसा मत लगाइए, लोन मत लीजिए क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने के लिए। देखिए इस मार्केट के चैलेंजेस को समझो। एक तो यह साइक्लिकल है और बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। हर चार साल में जो है एक हाविंग करके इवेंट होता है जहाँ पे Bitcoin की जो सप्लाई है मार्केट में वो हाफ हो जाती है। तो Bitcoin की जो सप्लाई है शुरू हुई थी दिन के हर दस मिनट पचास Bitcoin से, फिर वो हो गई पच्चीस Bitcoin, फिर दो हज़ार सत्रह के, के बुल रन के पहले वो हो गया साढ़े बारह Bitcoin, और अब वो हो चु-, चुका है सवा छः Bitcoin प्रति दस मिनट। ये दो हज़ार बीस में ये वाला चेंज आया। सो, ये जो है Bitcoin की सप्लाई रिड्यूस होते रहती है, इसीलिए ये इतना पॉपुलर एसेट क्लास है, इसीलिए लोग इसमें पैसा डालते हैं। बाकी जो कॉइन्स है उसमें क्या हो रहा है वो हमें नहीं पता। कोई हो सकता है बोलता है कि टोटल एक लाख कॉइन होंगे मार्केट में, लेकिन उसमें से पच्चीस हज़ार मैंने पहले ही अपने पास रख लिए, बाकी पचहत्तर हज़ार मैं जो है मार्केट में दे रहा हूँ। तो उसके पास पहले से इतने कॉइन्स है, वो कभी भी बेच के मार्केट गिरा सकता है। आप समझिए, आपके पैसे ले जाएगा, ये पूरी गैम्बलिंग हो जाती है। तो जो नए कॉइन्स आते हैं उनको आप बहुत ही ज़्यादा सस्पिशियसली देखिए। कुछ लोग पैसे कमाएंगे, ज़्यादातर पैसे गंवाएंगे। बहुत सारे स्कैम होते हैं, राइट। एग्जिट स्कैम होता है, सबसे पैसा लो। एक स्क्विड कॉइन आया था अभी, सबके पैसे लिया और फिर भाग गए। कई एक्सचेंजेस हैक हुए हैं। ये एक्सचेंजेस आज India में भी रेगुलेटेड नहीं है, वो आपके पैसे लेकर अगर भाग गए या वो हैक हो गए तो आप क्या करेंगे? केयरफुल रहिए, इस रिस्क को समझिए, सीखिए कि आप अपना क्रिप्टो अपने पास कैसे स्टोर कर सकते हैं।
अगर लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर रहे हैं तो खुद स्टोरेज करना सीखिए। Bitcoin में बड़ा ईजी होता है, बाकी वालों का भी जो है वॉलेट्स होंगे, लेकिन अनड्यू रिस्क मत लीजिए, टेक्नोलॉजी को पहले समझिए। बहुत सारे लीगल ग्रे एरिया है, India बहुत ही जल्द रेगुलेशंस लेकर आएगा, ऐसे आसार है, लेकिन आप समझिए बहुत सारा फेमा वायोलेशन हो रहा है। फॉरेन से जो पैसा India में आ रहा है, क्रिप्टो आ रहा है, वो शायद आरबीआई के गाइडलाइंस को जो है वायोलेट कर रहा है, और ये बहुत सीरियस लॉज है, बहुत ही खतरनाक लॉज है ये, इनसे बच के रहना चाहिए। किसी भी इंटरनेशनल एक्सचेंज में आपको अकाउंट नहीं बनाना चाहिए। जिस भी एक्सचेंज में आप अपने इंडियन बैंक अकाउंट या यूपीआई या किसी इंडियन वॉलेट से ईजीली पैसे डाल के उसी वॉलेट में नहीं निकाल सकते, उसमें आपको काम नहीं करना चाहिए। सिर्फ प्रॉपर इंडियन एक्सचेंजेस में काम करो, क्योंकि वरना आपका शायद फेमा वायोलेशन हो जाएगा, बहुत ज़्यादा लीगल प्रॉब्लम आ सकती है। मनी लॉन्ड्रिंग के जो प्रोविजन है इंडियन लॉ में बहुत स्ट्रिक्ट है, तो आप जो है India से पैसा जो है बाहर अगर ले जाते हैं इंटरनेशनल एक्सचेंजेस में तो बहुत गड़बड़ हो जाती है। लोग आज फ्रीली प्रमोट करते हैं कि बाइनेंस में अकाउंट बनाओ, पैसे ले जाओ, और भी एक्सचेंजेस में अकाउंट बनाओ, यहाँ से ट्रांसफ़र करो, फिर ट्रेडिंग करो। भैया शायद बहुत ही ख़तरनाक लॉ ब्रेक कर रहे हो आप, तो थोड़ा सा श्योर रहिए। एक्सचेंजेस भी अब जाग रहे हैं, उन्हें पता चल रहा है कि रेगुलेशंस आने वाले हैं, तो वो भी जो है थोड़े सख्त हो सकते हैं, लेकिन आप केयरफुल रहिए प्लीज़। तो क्रिप्टो कैसे ख़रीदना चाहिए, चलो यही सुनने आए थे ना आप कि कैसे ख़रीदें। तो देखिए, पहले आप रिस्क को एक्सेप्ट कर लीजिए, सब कुछ जा सकता है। अनलाइकली ऐसा होगा अगर आप वाइजली काम करें, लॉन्ग टर्म के लिए आप रहे, तो मेरा एनालिसिस है कि भैया आपके सारे पैसे चले नहीं जाएंगे, लेकिन आपको कई चीज़ें सीखनी है कि आप Bitcoin कैसे स्टोर करें, आप जो है कौन से कॉइन्स खरीदे, इन चीज़ को समझिए। इंटरनेशनल एक्सचेंज में काम मत कीजिए और लेवरेज और मार्जिन वाले प्रोडक्ट्स को एक्सचेंज इसमें क्रिप्टो में यूज़ मत कीजिए, बहुत वोलेटाइल मार्केट है, समाप्त हो जाओगे आप, मत करो। बाय कीजिए, होल्ड कीजिए, एसआईपी कीजिए, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कीजिए। मेरे ख्याल से मैं तो मानता हूँ कि Bitcoin एक बहुत अच्छा आइडिया है, तो जब भी हो सके मैं Bitcoin खरीदने की कोशिश करता हूँ। कभी लगे कि मार्केट बहुत ऊपर भाग गया तो प्रॉफिट भी बुक कर लेता हूँ, लेकिन खाली Bitcoin लेकर अगर आप 10 साल के लिए बैठ जाएंगे तो मैं मानता हूँ एक अच्छा ऑप्शन है। सेफ खेल रहे हो आप और एक अच्छे एसेट को खरीद रहे हो, लेकिन with good diversification, with no undue risk. अगर आप थोड़ा पैसा डालते हो तो ख़राब आइडिया नहीं है। मैं आपको कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं देना चाहता हूँ, देखिए मैं आपको मेरी स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ। खाली Bitcoin लेने में मैं भरोसा रखता हूँ। मैंने ज़्यादातर जो है 2017 से या जब से भी इस मार्केट को देखा है, सिर्फ Bitcoin में काम किया है, सिर्फ Bitcoin रखा है अपने पास मैंने। लेकिन इस वक्त मैं कौन से कॉइन्स ओन करता हूँ? Bitcoin, Ethereum, Matic, Solana.
इसमें भी मेरा 75 परसेंट या उससे ज़्यादा अमाउंट जो है Bitcoin में ही लगा है। बाकी कॉइन्स मैंने सोचा है कि चलो शायद हो सकता है पाँच साल में ये अपने आप को प्रूव कर दे या ज़ीरो हो जाएंगे, लेकिन Bitcoin मेरा मानना है कि एज अ टेक्नोलॉजी 10 से 20 साल बाद भी अगर आपके Bitcoin आपके पास स्टोर्ड है तो आपसे कोई ले जा नहीं सकता। Bitcoin को बंद करने के लिए पूरे विश्व में इंटरनेट बंद करना होगा, वो नहीं हो सकता आज की तारीख में। सो Bitcoin जो है एक डिसेंट्रलाइज टेक्नोलॉजी है, टाइम टेस्टेड है, 12 साल से चल रहा है। मेरा बहुत ट्रस्ट है इस टेक्नोलॉजी पर। देखिए एसेट का प्राइस जो है ऊपर नीचे कहीं भी जा सकता है। मैं टेक्नोलॉजी को देख रहा हूँ, ये टेक रहने वाला है, कहीं जाने नहीं वाला अगले 10-20 साल। तो उस हिसाब से मैंने टेक्निकली Bitcoin को समझा है और मेरा उस पर भरोसा है। अब देखिए, अनलेस आप बहुत ज़्यादा जानते हैं, आप इनके बाहर तो मत जाइए। व्हाट्सएप फॉरवर्ड्स, डॉगी कॉइन्स, बहुत सारे डॉग टोकन आ गए हैं, शिबा इनू, डॉगू, जो भी है, जो भी नाम है उसके, इलॉन मस्क प्रमोट करते रहता है। देखिए मैं इग्नोरेंट नहीं हूँ, मैंने भी ये कॉइन्स देखे हैं, मैंने जो है इस पर भी थोड़ी बहुत स्टडी की है, एंड बस इतना ही समझा है मैंने कि कोई एक चीज़ जो ज़ीरो से चालू हुई थी आज बारह साल में साठ हज़ार डॉलर की हो गई। कोई छोटी बात नहीं है ये। एक डॉलर का आप लेते, दस सेंट का भी ले सकते थे, तो छः लाख गुना जो है रिटर्न मिला है लोगों को। तो ऑब्वियस है इस टेक्नोलॉजी के अराउंड लोग और भी कुछ ना कुछ करके पैसे कमाने की कोशिश करेंगे तो नए कॉइन्स आते रहते हैं। इन्वेस्टर्स को भी ज़्यादा रिटर्न्स का लालच है तो वो नए कॉइन्स जो है जल्दी से ख़रीद लेते हैं। लेकिन थोड़ा सा बात को समझिए, मैंने आपको अपने स्टॉक मार्केट के एनजाइटी रिड्यूस करने वाले video में बताया था, जिसे मैं ऊपर आई बटन में लिंक कर दूंगा, कि आप अगर साल का पंद्रह से अठारह परसेंट कमा सकते हो रिटर्न अपने इन्वेस्टमेंट्स पर, तो वो बहुत अच्छा रिटर्न हो गया भाई। इस अब फिर अपने प्राइमरी इनकम पर ध्यान दीजिए ना। आप कहाँ यहाँ पे पैसे लगा कर सब कुछ इसी में कमाने की कोशिश कर रहे हो, अपनी इनकम बढ़ाइए, अपने करियर पे ध्यान दीजिए। मेरा करियर का चैनल है, उसे सब्सक्राइब कीजिए, उसका लिंक भी मैं दे दूंगा आपको। लेकिन ये जो पंद्रह से अठारह परसेंट है, उसके जगह Bitcoin ने दो सौ परसेंट सालाना रिटर्न दिया है पिछले बारह साल में, बहुत हो गया ना। तो आप अगेन ये जो दो सौ परसेंट है गारंटीड नहीं है, आपका बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है, इसलिए बहुत ज़्यादा अनाप शनाप पैसे नहीं लगाने हैं हमें, थोड़े पैसे लगाने हैं, जितना लगाने हैं आप जानो। मैं मानता हूँ कि मैं पाँच से दस परसेंट के रेंज में ही रहूँगा अपने इनकम का, बस इतना ही जो प्रतिशत है, जो इतना ही शेयर है, मैं इन चीज़ों में लगाऊंगा, बस उससे ज़्यादा नहीं जाऊंगा मैं आगे। तो ये डिसिप्लिन रखिए। देखिए अगर आपको crypto ख़रीदना है तो वज़ीरएक्स यूज़ कर सकते हो, कोई खासा मेरा लगाव नहीं है वज़ीरएक्स से, ये उनका अकाउंट मैं यूज़ करता हूँ, मेरे लिए अच्छा चल रहा है। तो मेरा एक लिंक है, रेफरल लिंक, जो मैं डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा, आपको यूज़ करना है यूज़ कीजिए, नहीं यूज़ करना है डायरेक्ट डाउनलोड कीजिए। आपका मेरा लिंक यूज़ करके ना कोई एक्स्ट्रा फ़ायदा होना है, कोई नुकसान होना है। अगर आप मेरा लिंक यूज़ करेंगे तो शायद मेरा कुछ बेनिफिट हो जाए, लेकिन वो कोई बड़ी बात नहीं है। मैं चाहता हूँ कि आप एक वाइज फिनेंशियल डिसीजन लें। पैसे कमाना जो है आपसे, उसमें मुझे ज़्यादा लालच नहीं है। यूट्यूब से जो थोड़ा बहुत पैसा आ जाएगा वो ठीक है। ये जो आपने देखा ही है मेरा यूट्यूब चैनल, मैं बहुत ज़्यादा लालच करके आपको फैंसी चीज़ें नहीं बताता हूँ, सिंपल बातें करता हूँ। जो थोड़े बहुत पैसे मेरे बन जाए यूट्यूब ऐड से, मैं उसमें खुश हूँ, लेकिन आपको गलत एडवाइस मैं कभी नहीं दूंगा। तो देखिए दोस्तों, अगेन मैं बता दूं ये फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, क्रिप्टो बहुत ही हाई रिस्क एसेट है। मुझे बहुत ही डर लग रहा था ये video बनाते समय, लेकिन मैं आशा करता हूँ कि आप भावनाओं को समझ रहे हैं, आप रिस्क को एक्सेप्ट करेंगे अगर आप Bitcoin या crypto में पैसा लगाएंगे। और पैसा नहीं लगाएंगे इसमें तो कोई बात नहीं यार, इक्विटी मार्केट है, India पर आप बेट कीजिए, India मार्केट अगले 20-30 साल तक बूम में ही है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो आप तो आपको कोई तकलीफ नहीं है मार्केट में। फिर अगर लगे कि 2 साल बाद वापस देखो, अगर Bitcoin लगे कि अच्छा है तो वापस देख लेना, कुछ छूट नहीं रहा है। ये जो इमोशन होता है ना, FOMO, fear of missing out कहते हैं इसे, कि अरे छूट जाएगा, मैं रह जाऊंगा, मार्केट आगे भाग जाएगा, उस इमोशन में आकर कभी इन्वेस्ट मत करना। फोमो में इन्वेस्ट मत करना, फोमो में लाइफ में कुछ मत करना, शादी भी मत करना फोमो में, राइट। सख्ती मेरे भाई, सख्ती। See you next time.